Hi all my beautiful souls, all my beautiful kings and queens. आज के जो वीडियो है वो इस रिगार्डिंग है कि आपके क्या मिस्टेक था जिसके वजह से ये relationship ख़त्म हो गए और उसके क्या मिस्टेक था जिसके वजह से ये relationship ख़त्म हुई है। मतलब दोनों के मिस्टेक के बारे में डिस्कस करेंगे कि दोनों में क्या कमियां था जिसके वजह से ये relationship ख़त्म हुआ और क्यों ख़त्म हुआ, इसके रिगार्डिंग इन डिटेल्स रीडिंग करेंगे। दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन मैं बता देती हूँ, ये है आपके ग्रीन, अम, अमेजोनाइट के, अम, हार्ट और ये है आपके रोज क्वार्ट्ज के हार्ट। तो दोनों ऑप्शन में से कोई भी एक ऑप्शन चॉइस करो, पाइल वन पाइल टू, जो भी आप चॉइस करोगे वही है आपके रीडिंग। ये एक टाइमलेस वीडियो है, जिस दिन के जिस टाइम से आप देख रहे हो उसी दिन के उसी टाइम से आपके ऊपर एप्लीकेबल है और ये किसी भी टाइम जोन के लोगों के लिए है, whether you are in India, US, UK, Canada, Australia, जहाँ कहीं भी आप हो, आपके लिए ये रीडिंग है। और ये जो रीडिंग है ये किसी, um, male, female, transgender, two spirit gender, neutral gender, uh, हर किसी जेंडर के लिए है, मैरिड अनमैरिड दोनों लोगों के लिए है। तो relationship एंड क्यों हुआ, आपके क्या मिस्टेक था और उसके क्या मिस्टेक थे, कहाँ पर वो गलत चले गए, वो देखेंगे। ये आपके एक्स के बारे में भी हो सकते हैं, आपके स्पाउस के बारे में भी हो सकते हैं, आपके अभी के जो relationship ख़त्म हुई है उसके बारे में भी हो सकते हैं, तो किसी के भी बारे में ये हो सकते हैं। तो क्विकली शुरू करते हैं रीडिंग और आप चॉइस करो वन और टू में से कोई भी एक ऑप्शन और क्विकली आपके रीडिंग शुरू करते हैं। जिन्होंने चॉइस किया था, अम, अमेजोनाइट के हार्ट, उनके देखेंगे कि APKE MISTAKE क्या था और उसके मिस्टेक क्या था जिसके वजह से ये relationship ख़त्म हो गया। He who doesn't want to see the truth close their eyes like pigeon. ये मैंने खुद लिखा है, मतलब कितना पावरफुल ये जो मैसेज है। Someday perhaps in another lifetime, blind sight.
Clueless, confused and perplexed, unspoken words, heart, searching your eyes for answer. आज भी आप यही आंसर जानना चाह रहे हो, बहुत सालों से शायद आप यही आंसर जानना चाह रहे हो कि उसका और या आपका किसके मिस्टेक था और किसके वजह से ये relationship ख़त्म हो गए। तो मतलब अगर आपके बहुत साल पहले ये relationship ख़त्म हुआ है तो आज भी आपके क्वेश्चन यही है कि क्या, क्यों relationship ख़त्म हुआ है। बट इसमें आ, मैं बोलूँगी कि आपका दोष नहीं है। बेसिकली इसमें अगर कोई चीज़ों के दोष है वो है आपके ब्लाइंड साइडेड होना। मतलब शुरू से ही रेड फ्लैग था यहाँ पर, शुरू से ही रेड फ्लैग थे, शुरू से ही सीक्रेट रखा गया था, लेकिन आपको वो समझ में नहीं आई, आपको आपको जो है आप नहीं समझ पाए और आपका बेसिकली ऐसे हो गया कि नहीं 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 ये तो relationship ठीक है, ये लड़का या लड़की मेरे लिए ठीक है। तो ऐसे है कुछ जो चीज़ें वो बताना चाहता था या चाहती थी वो आपने उसे बताने भी नहीं दिया। आपके पास हालांकि अभी तक नो कांटेक्ट सिचुएशन अगर चल रहा है तो मुझे लग रहा है कि लव लेटर या मैसेज, मतलब ये कार्ड्स कह रहा है कि आपके पास उसके मैसेज एक दिन आएगा, लेकिन मैं फिर भी आपको बताऊंगी कि इनमें कई हद तक APKE MISTAKE था। ये जो जो भी कुछ हुआ उसके उसके होने की रीज़न ही थे APKE MISTAKE. आप बेसिकली आपने अ, समझ नहीं पाया कि उसके बहुत सारे सीक्रेट्स है और आपको वो समझने में काफ़ी टाइम लग गया कि ये सीक्रेटिव पर्सन है, कोई थर्ड पार्टी है, उसे सीक्रेटिव सीक्रेटिवली रखा हुआ है, इस तरीका के सिचुएशन थे वहाँ पर। मैं ये थोड़ा और कार्ड्स लेके क्लियर करूँगी कि क्या सिचुएशन था। आ, काफ़ी सारा सीक्रेट्स था, हिडन सीक्रेट्स इस इंसान के। आपके काफ़ी एक्सपेक्टेशन था इस पर्सन से। ये फॉल्स पर्सन था, देखो ये आ गया फॉल्स पर्सन। ये हमेशा आपको झूठ ही बोलते रहे, मतलब कोई चीज़ आपको सच नहीं बोला है। और मुझे ज़रूर, मुझे अब ऐसे लग रहा है कि जैसे ज़रूर इसके लाइफ में कोई ना कोई थर्ड पर्सन था जैसे या थी, और उसी को लेके वो सीरियस थे और आपको बोल नहीं पाया और आप उसके साथ relationship में गए और relationship ख़त्म हो गए। ट्रायंगल, Beacon, wine glass, telephone. आपके पास कॉल तो आएगा इसकी तरफ से, कॉल आएगा और आपसे वो बेसिकली सारी चीज़ सेटल करना भी चाहेगा कि आप दोबारा relationship शुरू करते हैं, लेकिन ये इंसान बिहाइंड द मास्क के कार्ड्स आ रहे हैं, जैसे इसके ये मास्क पहन के रखता है, जो सच है कभी नहीं बोलता है, सच छुपाता है, तो इसीलिए आपके साथ उसके relationship एंड हो गया। हालांकि मैं देख रही हूँ कि दोबारा आपके पास कॉल मैसेजेस करके आम, क- कई सारे अपोलॉजी करना और वापस आना, इन सब चीज़ों के चांसेस तो है, ये सारे कुछ होने की चांसेस तो है, लेकिन वो होके भी कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि मुझे ऐसे लग रहा है कि यहाँ पर ऑलरेडी थर्ड पर्सन है और थर्ड पर्सन हमेशा ही रहेगी और या रहेगा, और आप हमेशा ही अंधेरे में रहोगे और ये आना जाना आना जाना ऑन एंड ऑफ चलता रहेगा। और आप बेसिकली जो है कंफ्यूज करके रखा है आपको, आता है फिर चला जाता है, फिर आता है फिर चला जाता है। तो इसीलिए मैंने ये पहला जो कार्ड्स है ना, मेरी अपने हाथों से लिखा हुआ कार्ड्स था, he who doesn't want to see the truth close their eyes like pigeon. मतलब जो, जो कबूतर होता है वो क्या करते हैं कि जब उसको कोई खाने के लिए आता है और उसको अटैक करने के लिए आता है तो अपने आंखें क्लोज कर लेते हैं। आंखें क्लोज करने से थोड़ी ना वो बच जाएंगे। वो अगर भागती है, अगर कबूतर भाग जाते हैं या उड़ जाते हैं तो वो ठीक हो, मतलब उसके जो है आ, वो अपने आप को सेव कर सकते हैं। लेकिन अगर वो आंखें क्लोज कर लेंगे, आंखें क्लोज करने से थोड़ी ना सब कुछ ठीक हो जाता है। वो तो अटैक करेगा, अटैक करने वाला तो तब भी, भी अटैक करेंगे। तो उस तरीके से आप जो है, आप रेड फ्लैग देख के भी, आपको पता चलते हुए भी आप उसमें क्लोज कर लिया। आपको लग रहा था कुछ सीक्रेट है, कुछ छुपाते हैं, बार बार आना जाना करता है, फिर भी आप अपने आंखों को एकदम क्लोज करके ब्लाइंड साइडेड हो गए और फिर आपके साथ जो होता होना था वो होता गया। एक फॉल्स पर्सन है जी, तो आपका इसमें मिस्टेक कम था, इसी के मिस्टेक ज़्यादा था, तो ये फॉल्स पर्सन है, इसमें आपका दोष नहीं है। आपके एनर्जी के बारे में बात करेंगे, आपके एनर्जी के बारे में बात कर लेते हैं। एनर्जी आपका है eight twenty six and seventeen, three thirty, twenty one and twelve and five twenty three and fourteen, four twenty two, thirty one and thirteen. इनमें से आपके डेट ऑफ बर्थ है। नेम के फर्स्ट या last letter of the name हो सकते हैं S, M, D, W, I, G, K, J, Y, T, V, L, R, इनमें से फर्स्ट या last letter of the name हो सकते हैं। और हाँ, आपके date of birth nine, eighteen and twenty seven, ये भी हो सकता है कि आपके date of birth nine, eighteen and twenty seven हो। तो मुझे ज़रूर बताना किस किस के रीडिंग मैच हुई है, किसके मैच नहीं हुआ है, क्या हो रहा है, सारी चीज़ें डिटेल्स इन डिटेल्स नीचे में मेंशन करना ज़रूर।
अब रीडिंग शुरू करते हैं। जिन्होंने चॉइस करा था रोज क्वार्ट्ज के ब्रेसलेट, उनके रीडिंग देखते हैं कि उनके क्या रीडिंग है। रोज क्वार्ट्ज के ब्रेसलेट जी, रोज क्वार्ट्ज के हार्ट, नॉट ब्रेसलेट, हार्ट जिन्होंने चॉइस करा था उनके लिए देखते हैं कि आपके क्या मिस्टेक था और उसके क्या मिस्टेक था, एक्चुअली क्यों ये relationship एंड हुई है और APKE MISTAKE थे या उसके मिस्टेक था, किसके मिस्टेक था, ये देख लेते हैं। Graceful surrender, admit and confess. Reality is that I am never over you. Silent treatment and complicated and, uh, जो है about your past, don't know, don't care. One for sorrow. कुछ और कार्ड्स आ रहे हैं। You get me like no one, I have changed, I have evolved, I have transferred and the reason is you. देखो यहाँ पर relationship पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हुआ है। आपको लग रहा है कि relationship ख़त्म हो गया है, मुझे नहीं लगता है। आप लोग दोबारा मिलोगे, दोबारा आप लोगों के बीच के जो कॉम्प्लिकेशन है, ये जो कॉम्प्लिकेटेड relationship आ रहे हैं एंड, uh, कुछ पास्ट को लेके कुछ था, शायद आपके या आपके पार्टनर के बीच में दोनों में से किसी का एक पास्ट था जिस पास्ट में उनके साथ कुछ अच्छा नहीं हुई थी और उसके वजह से जो आपके पार्टनर है आपको छोड़ के गया है। यहाँ पर आपका भी दोष नहीं है, उसका भी दोष नहीं है। जो पास्ट में हुआ उसके वजह से उसे लगा कि पता नहीं मतलब ये relationship ठीक भी है कि नहीं है, इस तरीके से वो कंफ्यूज हो गया और पास्ट के वजह से कंफ्यूज होके आपको छोड़ के गया है। यहाँ पर ऑलरेडी मैं देख रही हूँ कि इवन छोड़ के गया है, आगे में सारी चीज़ ठीक होंगे, आप ही के तरफ हो जाएगी आगे में हर एक चीज़। तो आपको इतना घबराने वाली कोई बात नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि सब कुछ ख़त्म हो गया है तो ऐसे कुछ भी नहीं है, सब कुछ सही सही है, ठीक है, ख़त्म कुछ भी नहीं हुआ है। और, अ, कन्वर्जेशन ज़रूर होंगे। कन्वर्जेशन के कार्ड आ रही है। इस वक्त में आप रेड येलो के कॉम्बिनेशन में कुछ पहने हुए हो, आप म्यूज़िक लवर हो और छोटे बच्चे के साथ आप बहुत ज़्यादा अटैच फील करते हो। आप रेड के साथ रिलेटेड कलर मरून या येलो के साथ related colour light lemon yellow, light yellow या इस तरीका के कलर भी पहन सकते हो और ग्रीन के साथ रिलेटेड कलर ग्रीन या सी ग्रीन ऐसे भी कुछ पहन सकते हो। तो जो भी है आगे के एक कन्वर्जेशन होंगे आप दोनों के बीच में, जो मनमुटाव हुआ है, जो ख़राब हुई है चीज़ें वो ठीक हो जाएंगे। आप दोनों के कन्वर्जेशन होने के बाद आराम से आप दोनों के बीच के relationship जो है बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। तो मुझे नहीं लग रहा है कि आपके relationship ख़राब होने वाला है बहुत जल्दी। ऐसे कुछ मैसेजेस के कार्ड्स आ रही है, मैसेजेस आएगा आपके पास। तो जो भी relationship ख़राब हुई है, जो मिसअंडरस्टैंडिंग हुआ है, वो सारी चीज़ ठीक, वो सब कुछ ठीक होने वाला है। और मैं देख रही हूँ कि यहाँ पर आपके, आपको बोला जा रहा है कि I have changed, I have evolved, मतलब आपको, आपके लिए ना, अ, ये इंसान बेसिकली, अ, खुद को चेंज करने की कोशिश कर रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन करने की कोशिश कर रहा है। तो ये relationship अभी तक ख़त्म ही नहीं हुआ है। तो मिस्टेक किसी का नहीं है, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड relationship था। मुझे ऐसे लग रहा है कि जैसे ट्विन फ्लेम टाइप relationship था और कुछ जगह पे मैं देख रही हूँ फाइनेंशियल क्राइसिस वगैरह और इमेच्योर डिसीजन लिया गया है। बाकी मैं बहुत जल्दी आप दोनों एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हो जाओगे और बहुत जल्दी आप लोगों के सिचुएशन चेंज होने वाला है। बॉटम कार्ड था लवर्स, तो आप लोग लवर्स हो, आप लोगों के ट्विन फ्लेम नहीं है, कार्मिक सोलमेट कनेक्शन है। पास्ट लाइफ के जो कर्मा का इश्यूज है उसके वजह से ये प्रॉब्लम हुआ है और कुछ नहीं। और पास्ट लाइफ के कर्मा के इश्यूज जैसे ही ठीक हो जाते हैं तो आपके relationship भी ठीक हो जाएंगे। तो आप मेरे जो चैनल है, इसी चैनल के आपको प्लेलिस्ट में कार्मिक दोष कॉर्ड कटिंग के हीलिंग वीडियो मिल जाएगी, उसे ज़रूर ले और उसको ज़रूर आप देखें, उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। कार्मिक कॉर्ड कटिंग के हीलिंग के वीडियो ज़रूर आप ऑप्ट करें, ज़रूर देखें, उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा हीलिंग मिलेंगे और अपने आप ही आपके relationship ठीक होते रहेंगे। आपके एनर्जी के बारे में बात करेंगे, आपके एनर्जी है, अ, 624 and 15, 523 and 14, 9, 18, 27, 826 and 17, 725 and 16 and 330, 21 and 12। इनमें से आपके डेट ऑफ बर्थ है और आपके नेम के फर्स्ट या last letter of the name हो सकते हैं S K B R E I, um, X, uh, X as in, um, uh, X as in Xerox, D, um, D E K L M G A, इनमें से फर्स्ट या last letter of the name हो सकते हैं। तो इसी के साथ ये रीडिंग कंप्लीट करूंगी। होपफुली एक शॉर्ट रीडिंग है, होपफुली आप लोगों को अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ और ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो के नीचे में ज़रूर लिखें, कम्युनिटी टैब के नीचे में जो भी पोस्ट आते हैं लिखे। इस तरीका के ब्रेसलेट आप जीत सकते हो। अगर लॉन्ग टाइम के लिए आप कंटिन्यूअसली लिखते जाते हो तो आपको हीलिंग के ब्रेसलेट मिल सकते हैं। आपके जो भी प्रॉब्लम है उसके मुताबिक मैं हीलिंग के ब्रेसलेट आपको बना के दूंगी। Thank you guys, have a blessed day and God bless.